Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ कुछ खास शेयर करूँगी. आज मैं आपके साथ कुछ अपना खास शेयर करूँगी. मेरी weight loss journey बहुत inspiring रही है और ये मैं proudly बोलती हूँ. सिर्फ video के लिए नहीं बोल रही हूँ. क्योंकि जब मैं weight loss करी थी, तो मैं अपने छोटे-छोटे efforts की value किया करती थी. मैं अपनी छोटी-छोटी achievement से खुश हो जाया करती थी. मुझे आज भी आदे कि जब पहले week में मेरा 4 kg weight loss हुआ था, तो मैं बहुत motivated हो गई थी. मुझे लग रहा था कि जब मैं ये कर सकती हूँ, तो मैं इससे better भी perform कर सकती हूँ. और यही secret था मेरा 20 kg वजन घटाने के पीछे. मेरा जो highest weight था वो 65 kg था और आज मेरा weight 45 और 46 kg के पीछ में है. खुद से inspire और motivate होने के पीछे का reason बहुत ही simple था. मैं सिर्फ थोड़े time के लिए healthy और fit नहीं देखना चाहती थी कि आज weight loss की और कल सब कुछ छोड़ देंगे वापस back to unhealthy routine. मैं चाहती थी कि मेरी lifestyle हमेशा के लिए healthy बनी रहे. और एक साल हो गया है मुझे weight loss किये हुए. पिछले साल 2nd January 2020 से मैंने weight loss करना start किया था और 4-5 महिने में मैंने 20 kg तक वजन खटा लिया था. और आज भी मेरा weight 45-46 kg के पीछ में ही है. और ऐसा इसलिए है क्योंकि जब मैं weight loss करी तो मैंने 3 चीज़ों को अपने दिमाग और दिल में उतार ली. कहते हैं ना कि अपने जहन में बैठा लो ये बातें. तो मैंने भी 3 चीज़ें समझ ली. सबसे पहली चीज़ थी कि मैंने अपने खाने की quality को improve किया. दूसरा मैंने अपने खाने की quantity को समझा. दूसरा मैंने अपनी body की requirements को समझा. यानि की अपनी body की जरूरतों को समझा. तो आज मैं आपके साथ एक diet plan शेयर करूँगी जो मेरे लिए highly effective था. पर एक चीज़ और में clear कर दे रही हूँ. जिन लोगों को भी लगता है कि 10 दिन में 10 kg वजन घटा लेंगे, कम खाना खाएंगे, उबला हुआ खाना खाएंगे, मील स्किप कर देंगे तो weight loss हो जाएगा. ऐसे लोग इस वीडियो को ना देखें. मेरे वीडियो का motive होता है long term benefit. और long term benefit कैसे मिलेगा यह मैं आपको already समझा चुकी हूँ. तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे early morning routine से पर उससे पहले अगर अभी तक अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को जाके सबसे पहले subscribe करिए. बेल आइकन को टैप करिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आप मेरे पहले वीवर बने तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे early morning routine से. कि अगरिए सबसे के पहले तो झाFTूप लगाने में वीडियोAK तक अभी तो आपदयाऊगाइ कि उब एले सकेक्स एने तो पूंय पूंसे, अपदा है. इसक्ति दुवाफ सूपने की जड़ते हैं वीग करें में ब segurते हैं मेरे तीज हैं लिज़ते हैं. अधर जड़ जाग्यों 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 पाग्यों सिर्गाओक जगाने लाग्यों सीट्टर नाग्यों। प्याहित पाल कर दो कर दो अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी हेल्दी टेस्टी काबुली चली की सबजी इसमें मैंने सिर्फ एक टी स्पून मस्टर्ड ओयल का यूस किया है बिना ओयल के भी हम सबजी बना सकते हैं जो टेस्टी लगती है खाने में और वह में आगे की वीडियो में अपके साथ शेयर और हमारी इंडियन डाइट इतनी अच्छी है कि हमें कहीं और जाने की जरूरत ही नहीं है तो चले देखने कैसे बनानी है हेल्दी टेस्टी काबुली चने की सबजी जिसमें भरपूर आइरन और प्रोटीन है करने में प्रोटी बाहे हेल्ट कर देखने की सबढ़ में अच्छी है कर दो दो कि एग एक पर बनादाएन हो, कि एग जनाओ जब फया का उनादा। कर दो कर दो कर दो कर दो कि आपके लिए भी ये डाइट प्लान एफेक्टिव रहे और दूसरों की बातों से अफेक्ट में थोईएगा कि दिन में पांच मिल्स खारी हो कैसे पत्ली होगी याद है मेरे घरमे एक भाहिया रहता है और कोछ खाती रहती थी एक requin next. मैं उन्हीं कहते है कि अपको नॉलज नहीं है मेरे डीसर्टिन ने मुझे सबकुछ समझाया है और रेज़र्ट उनके सामने है तो आप भी दूसरों की बातों से एक मत हो ये खुद पर और वेट लॉस प्रोसेस पर बिलीव रखिए तीन बाते मैंने आपको समझाई थी स्टार्टिंग में याद है ना आप भी उन तीन बातों को याद रखिए और अपनी लाइट को एंजॉई करिए अपने फूड के साथ हेल्दी रिलेशन्शिप बनाएए I'll see you in the next video Bye